मैम, आप सुर संग्राम की जज रह चुकी हैं और आपने बहुत सारे सीनियर एक्टर्स के साथ काम भी किया है। आजकल की जो जनरेशन है जो भोजपुरी में अपना नाम बना रही है या अपना एक अलग पहचान बनाना चाहती है, कहीं ना कहीं वो बहुत ज़्यादा जल्दबाजी में है। ऐसे कोई शब्द आ जाते हैं, ऐसे कोई गाना आ जाती है जो घरों में आप किसी के साथ बैठ के सुन नहीं पाती हैं या बड़ों के सामने वो गाना अगर गलती से भी प्ले हो जाए तो जल्दी जल्दी बंद करना पड़ता है कि ये क्या हो गया। तो वैसे जो अभी नए नए कलाकार हैं उनके लिए आप कोई मैसेज देना चाहेंगी मैम?
आ, नहीं, मैसेज और मैसेज मैं नहीं दूंगी। मतलब आ, आजकल के बच्चे एक्चुअली मैं समझती हूँ बहुत स्मार्ट है और आ, हाँ उनको मार्गदर्शन की ज़रूरत है। तो एक तरह से वो अगर चाहेंगे, क्योंकि किसी को ज़बरदस्ती बोलना भी आजकल आज के समय में आ, ये लगता है कि उनको लगेगा क्या ये कर रही है मतलब। तो आ, अगर कोई आ, जानना चाहेंगे, खासकर लड़कियों के लिए, मैं भोजपुरी में जो लड़कियां हैं और मैं जिस समय आई थी उस समय एक ऐसा भाव था, या तो वो भजन गायिका जो घर आंगन की मतलब भजन गायिका थी, या फिर एक तरफ आ, रानी थी, मतलब ये रानी वो रानी वो रानी जो बहिष्कृत है एक तरह से। और उसके बीच में मैं मुंबई से जब आई और मैं म्यूज़िक को देख रही थी एज अ प्रोफेशन, वो मेरा पेशा है, प्रोफेशन है। तो चाहे कभी मुझे एक आइटम सॉन्ग मिलेगा जिस जिसमें डबल मीनिंग बात होंगी, और एक हद तक जहाँ सेंसर बोर्ड है, सेंसर बोर्ड क्यों है फिर? सेंसर बोर्ड इसलिए है जो शब्द फिल्टर होके आना चाहिए। तो हम लोग फिल्मों में एक्चुअली हम लोग हमको हमको परवाह नहीं होना चाहिए, हमको बिंदास गाना चाहिए, क्योंकि कुछ अगर समाज में जाने लायक बात नहीं होगी, वहाँ सेंसर बोर्ड है, उनको पे किया जाता है, उनको सैलरी मिलती है। तो या तो सेंसर बोर्ड ने अच्छा से काम नहीं किया, अगर फेलियर हो रहा है। और दूसरी बात, अब यूट्यूब का समय आ गया, यहाँ तो सेंसर बोर्ड नहीं है, तो इसलिए और थोड़े से उन्मुक्त हो गया है। तो इसको आप क्या बोलेंगे, टेक्नोलॉजी आया है, टेक्नोलॉजी का आप फ़ायदा ले रहे हो, हम फ़ायदा ले रहे हैं, उसी दौरान नेगेटिविटी भी, उसका साइड इफ़ेक्ट्स भी है, तो दोनों को बैलेंस करके इसी में एक्चुअली वो शिक्षा आपने क्या संगीत को बचपन से कैसे लिया, आपको माँ बाप ने लोक संगीत की विधा को लेना चाह रहे हैं कि प्लेबैक सिंगिंग में जाना चाह रहा है, या फिर वो सब बात actually I think that institution should now come up. और उसमें दूसरों को क्या बोलूँ, हमको भी आगे आना पड़ेगा। अगर मैं सीनियर हूँ तो मैं इस जिम्मेदारी को लेती हूँ, लेकिन लड़कियों को भी आगे आना होगा। उनको मेरी मेरी तो मेरी यात्रा में मैं तो बाहर से आई, मतलब बहुत कुछ शब्द शब्दावली नहीं भी समझी, तो उसका भी मुझे भी आरोप लगता है, मेरे ऊपर भी आरोप लगा है, बट I think उसको मैंने प्रमाणित किया है समय में कि आ, कि मैं ये नहीं कर रही हूँ, मैं ये भी हूँ, मैं ये हूँ, और ये गलत ये गलत है। तो आ, लड़कियों में खुद उसको समझने की ज़रूरी है। आप उस लाइन को कहाँ ड्रॉ करते हो, पैमाना क्या है, अगर वल्गरिटी है वो पैमाना क्या है वो खुद तय करना है। लेकिन साइड में एक बात मैं और भी बोलूँ, बहुत लोग इस इस टॉपिक में, अस्लिल्ता टॉपिक में TRP है।
जी।
आज के समय में बहुत लोग सिर्फ अश्लीलता के विरोध कर रहे हैं। मतलब मेरा सवाल उनसे है कि आपने किया क्या, किसी और ने गाया कुछ गंदा कुछ गाया, आपने उसका विरोध किया बस, लेकिन आपने किया क्या? आपका कर्म भोजपुरी के लिए क्या है? विरोध करना तो कोई कर्म नहीं हुआ। सो, बहुत लोग उसको जस्ट TRP ओरिएंटेड हो, मतलब उस, उस पर भी मज़े ले रहे हैं बहुत, मतलब उसको भजा रहे हैं। असली भोजपुरी प्रेम मैं तो तब मानूंगी, पूरे भोजपुरी समाज से बोल रही हूँ, तमाम पॉलिटिशियंस, रिस्पेक्टेड पॉलिटिशियंस, बुद्धिजीवी वर्ग, पत्रकार, सबको मैं बोल रही हूँ, ये आग्रह कर रही हूँ, मुझे एक बात बोलिए तो, इतने साल हो गया अब तक आपकी बोली भाषा की दर्जा प्राप्ति दिलाने में आप लोग नाकाम क्यों हैं? This is your failure. Bhojpuri समाज का ये फेलियर है कि भोजपुरी अभी भी एक बोली है, भाषा में आठवीं सूची में नहीं गई। दूसरी बात है, आ, अश्लीलता पे आप बात कर रहे हो। अरे आपके पास जो मतलब अश्लीलता के मतलब मुकाम पे है वो भिखारी ठाकुर। भिखारी ठाकुर जी को आपने क्या समाज में आपने वो स्थान उनको दिया? क्या भिखारी ठाकुर जी को भारत रत्न तो छोड़िए, पद्मश्री पद्म भूषण तक मरणोपरांत आप लोगों ने दिया, दिलवाया, या कभी सोचा इस बारे में? आसाम के भूपेन हजारिका जी को मरणोपरांत वहाँ के राज्य सरकार को भी धन्यवाद, जनता को भी धन्यवाद। जनता जागरूक इस तरह से होना चाहिए। ये मत सोचिए कि मैं असमिया हूँ तो इसलिए बोल रही हूँ, नहीं, दोनों और हूँ। भोजपुरी से बहुत ज़्यादा प्यार है। मैं एम टी वी कोक स्टूडियो में जब गई, दो बार गई एम टी वी कोक स्टूडियो में, पहली बार राजस्थानी गई। अच्छा लगा कि मैं कोक स्टूडियो के प्लेटफॉर्म में हूँ, बहुत बड़े प्लेटफॉर्म है, लेकिन मन में एक टीस था कि भोजपुरी क्यों नहीं है। अगले बार जब मैं भोजपुरी बिरहा गाई, आप मैं कितनी खुश थी कि भोजपुरी बिरहा एम टी वी कोक स्टूडियो में। This is an achievement for me and for my Bhojpuri. So मैं समझती हूँ अब बहुत ज़्यादा समय हो गया, अपने आप को आईना को देखिए, अश्लीलता अश्लीलता ये इसमें बहुत छुपिए मत इसके बारे में, और भिखारी ठाकुर जी को वो सम्मान दिलवाइए। अगर भूपेन हजारिका को मरणोपरांत भारत रत्न मिल सकता है, भिखारी ठाकुर को भी मिल सकता है। आप लोग नहीं चाहते हैं तो इस समा इस सवाल को फेस कीजिए।